नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारी हिंदी की सुपरहिट क्लास में। तो आज हम लोग जो पढ़ने वाले हैं चैप्टर वाइज क्लास स्टार्ट कर रहे हैं। तो जो हमारा पहला चैप्टर जो हिंदी में सबसे ज़्यादा पूछा जाता है वे कौन सा है, वो है संज्ञा से शुरू होता है और हर परीक्षा में यहाँ से प्रश्न आता ही आता है। तो दोस्तों आज मैं यहाँ पे एकदम सुपर फास्ट टाइप में एमसीक्यूज़ आप लोगों के सामने लेके आया हूँ, कराने वाला हूँ। तो सभी लोग एकदम ध्यान से देखेंगे इस वीडियो को। और एक चीज़ याद रखना है कि जितने भी क्वेश्चंस करेंगे या आप लोग लास्ट में हमें कमेंट करके बताएंगे कि आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं। और यहाँ पे बहुत ही अच्छी स्पीड में हम लोग चलेंगे, यानी एकदम क्वेश्चन को देखेंगे, चारों ऑप्शन को देख के उसका आंसर देखेंगे। जिसको ज़्यादा समय चाहिए होगा वो वीडियो पॉज कर सकता है। हम लोग यहाँ पे टोटल 50 से ज़्यादा क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। और हाँ, लाइक का बटन दबा दो जल्दी से, ताकि बाद में आप भूल जाओगे, मुझे पता है। इससे अच्छा है कभी आप लोग लाइक का बटन दबा दो, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा है, स्त्रीत्व शब्द में कौन सी संज्ञा है। तो जल्दी से देखो यहाँ पे और बताओ। अब यहाँ पे लास्ट में आपको क्या दिख रहा है, त्व दिख रहा है, ठीक है। ये क्या है, प्रत्यय। जब आपको यहाँ पर ये दिख रहा है तो यहाँ पे मैं समझ में आ गया स्त्रीत्व, तो ये हमारी किस में आ जाएगी, भाववाचक संज्ञा में। अगला प्रश्न देखिए, क्वेश्चन नंबर दूसरा क्या कहता है, निम्नलिखित में से भाववाचक संज्ञा कौन सी है, शत्रुता, वीर, मनुष्य या गुरु। जल्दी से देखें तो इसमें आपको समझ में आ गया शत्रुता। तो शत्रुता हमारी क्या है, भाववाचक संज्ञा। वेरी गुड। तीसरा नंबर, अर्थ के आधार पर संज्ञा के कितने प्रकार होते हैं। तो जल्दी से देखिए और बताइए, अर्थ के आधार पर संज्ञा कितने प्रकार होते हैं। तो चार, पाँच, छः, आठ, तो कितने हो गए, तो ये हमारे हो गए पाँच। और अगर दोस्तों यही प्रश्न अगर ये पूछ लेता कि अर्थ के आधार पर वाक्य के कितने प्रकार होते हैं, तो ये आप लोग बताइएगा कमेंट करके कि अर्थ के आधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, चौथा नंबर क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञा है, गाय, पहाड़, यमुना या आम। तो व्यक्तिवाचक पूछ रहा है, तो यहाँ पर अगर ध्यान से देखेंगे तो आपको कौन सा दिख रहा है, जल्दी से देखें, यमुना। यमुना क्या है, एक नदी का नाम है, ठीक है। व्यक्तिवाचक का मतलब क्या होता है, जो पूरी तरीके से एकदम उसी का नाम हो, यानी उसके अलावा और किसी और का नहीं हो। यानी यमुना नदी है तो यमुना नदी ही है, बाकी दुनिया में तो कई नदियां हैं, लेकिन यमुना नदी की बात कर रहे हैं नदियों में, तो कौन सी है, यमुना नदी, ठीक है। आगे देखें अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर पाँच क्या कहता है, मैं इसको जूम कर देता हूं ताकि आप लोग को और साफ-साफ दिखाई दे। कह रहा है कि कौन सा शब्द जातिवाचक संज्ञा नहीं है, जवान, बालक, सुंदर या मनुष्य। देखो, जवान, बालक, सुंदर या मनुष्य। अब यहाँ पर अगर ध्यान से देखें तो सुंदर, सुंदर शब्द हमारा जातिवाचक नहीं होके क्या है, ये हमारा है एक भाववाचक संज्ञा। कौन सा शब्द भाववाचक संज्ञा नहीं है, मिठाई, चतुराई, लड़ाई या उतराई। जल्दी से सोचिए और बताइए इसका उत्तर क्या होगा। तो बिल्कुल आपके दिमाग में जो चल रहा है एकदम सही चल रहा है। इसका उत्तर है मिठाई, है ना। सभी लोग मिठाई तो खाते हैं, अपनी इस फेवरेट मिठाई का नाम ज़रूर मुझे कमेंट करके बताना कि लॉकडाउन में या जब भी आपको मिठाई खाने का मन करता है तो आप कौन सी मिठाई को सबसे ज़्यादा मिस करते हो। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सातवां नंबर क्या कह रहा है कि जातिवाचक संज्ञा बताना है। क्वेश्चन नंबर सात में लड़का, सेना, श्याम या दुख। जातिवाचक संज्ञा की बात करते हैं तो जाति मतलब जिसमें एक जाति विशेष का बोध हो। यहाँ पर अगर ध्यान से देखेंगे लड़का, तो लड़का में आपको एक स्पेशल जाति दिख रही है, यानी लड़का में कोई भी हो सकता है, रोहन हो सकता है, मोहन हो सकता है, होरी हो सकता है, धनिया हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। अगला देखो क्वेश्चन नंबर आठ, देश की हानि जयचंदों से होती है। अब इसमें देखो रेखांकित शब्द में जयचंद दिख रहा है। जयचंद का मतलब क्या होता है, आपने कभी सोचा है जयचंद क्यों बोलते हैं, जयचंद कौन था? अगर आइडिया है तो बताइएगा। जयचंद मैं बता देता हूँ, पृथ्वीराज जी का नाम सुना होगा आपने। तो कहा जाता है कि मोहम्मद गौरी को भारत वापस बुलाने वाला कौन था, जयचंद ही था। और इसी की वजह से क्या हुआ था, पृथ्वीराज चौहान जी का गौरी से युद्ध हुआ था और उसके बाद आपको पता ही है कि क्या हुआ था, ठीक है। इसलिए कहा जाता है कि देश की हानि जयचंदों से होती है। तो जयचंद क्या है, एक जातिवाचक हो गया। अब कहेंगे यहाँ पे जाति कैसे हो गई, ये तो नाम दिया हुआ है। जाति दोस्तों इसलिए हो गई क्योंकि जयचंद का मतलब हो गया कि जो पीठ पर छुरा घोंपने वाले लोग होते हैं, ठीक है, उनके लिए। आगे देखो अगला क्वेश्चन नाइन्थ नंबर, बुढ़ापा भी एक प्रकार का अभिशाप है। अब यहाँ पे देखो दोस्तों बुढ़ापा, तो बुढ़ापा में कौन सी संज्ञा है, अभी हम लोगों ने डिस्कस किया, तो यहाँ पे कौन सी संज्ञा है, भाववाचक संज्ञा। दसवां नंबर देखिए, व्यक्ति, वस्तु, स्थान एवं भाव के नाम को क्या कहते हैं, तो इसके नाम को हम लोग क्या कहते हैं, जो हम लोग पढ़ रहे हैं, जो हमारा पहला चैप्टर है, क्या है, वो है संज्ञा। अगला सतसई। दोस्तों आपने सतसई के दोहे तो जरूर पढ़े होंगे, अगर आप काव्य पढ़ते हैं तो आपने कई बार सुना होगा, कहत नर्तत रिझत खिजत मिलत खिलत लजियात, भरे भवन में होत है नैनन ही सौबात। तो सतसई, बिहारी सतसई यानी 700 का समूह, द ग्रुप्स ऑफ 700 दोहे, ठीक है। तो ये क्या है, समूह है, यानी ये हमारा समूहवाचक में आएगा। आगे देखिए विजयनी मानवता। अब यहाँ पे देखो मानवता शब्द है, आपको यहाँ पर दिख रहा है लास्ट में ता दिख रहा है ना, मानवता, शत्रुता, ठीक है, मित्रता, इस तरीके से जितनी भी चीजें दिखेंगी वे हमारे दोस्तों किसमें आएंगी, जल्दी बताओ। दो ही ऑप्शन दिख रहा है, इन दोनों में से कोई नहीं है। वे कौन सा तीसरा ऑप्शन होगा जो है वो भाववाचक संज्ञा। कौन सी संज्ञा है, भाववाचक संज्ञा, जिसका ऑप्शन आपको ऊपर दिख रहा है अगले प्रश्न में। अगला देखिएगा तेरह नंबर, संज्ञा के संबंध में इनमें से कौन सा कथन जो है वो सही है। संज्ञा क्या एक विकारी शब्द है? बिल्कुल एकदम विकारी शब्द है। संज्ञा क्या वस्तु स्थान का नाम है? बिल्कुल है। भाववाचक संज्ञा प्राय बहुवचन नहीं होती, बिल्कुल। भाववचन जैसे शत्रुता तो बहुवचन में नहीं होती, ठीक है। शत्रुता होती है तो होती है, शत्रुता होते नहीं है, ठीक है। तो यानी ये सभी कथन क्या है, सही है। चौदह नंबर देखिएगा विजयादशमी। दोस्तों आप लोगों ने विजयादशमी पे खूब रावण को जलाया या जलते हुए देखा होगा, कुछ लोगों ने जलाया भी होगा।
या अपने अंदर के रावण को जरूर जलाते होंगे, है ना। तो आप लोग ये बताना है विजयादशमी में कौन सी संज्ञा है। दोस्तों विजयादशमी में अगर संज्ञा खोजने की कोशिश करें तो इसमें आपको व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, समूहवाचक या भाववाचक में से कौन सी सही दिखेगी। तो इसमें हमें जो करेक्ट मिलेगी वो कौन सी हो जाएगी, वे हो जाएगी एक व्यक्तिवाचक। क्यों? विजयादशमी का नाम लेते ही हमारे दिमाग में आ गया अरे ये तो वही तारीख है जिस दिन क्या हुआ था, महिषासुर का वध हुआ था और राम ने रावण का वध किया था। ठीक है, दोनों घटनाएं सेम डेट को हुई थी, अलग-अलग साल में हो सकती हैं लेकिन डेट सेम थी। ठीक है, अगला देखो, भाववाचक संज्ञाओं का निर्माण किससे होता है? क्या संज्ञा से होता है, क्या क्रिया से होता है, क्या सर्वनाम से होता है? वैसे ये सभी से होता है। ठीक है, इसमें जाएंगे ऑप्शन नंबर डी पर, ममत्व। अगला क्वेश्चन आप देख पा रहे होगे तो इसमें लिखा है ममत्व। तो इसमें ये बताना है ममत्व में कौन सी संज्ञा है, क्या व्यक्तिवाचक है, समूहवाचक है या भाववाचक। तो आपने यहाँ पे दिखा है त्व, जैसे मानवत्व, ठीक है, मानवता के साथ साथ आप देखेंगे पुरुषत्व आता है। ठीक है, तो ये हमारा इसी तरीके से हमारा है भाववाचक संज्ञा। आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्रह क्या कहता है, रामचरितमानस। सभी ने पढ़ा होगा, मंगल भवन या मंगलहारी रामचरितमानस से संबंधित है, है ना। तो रामचरितमानस में यहाँ पर बताना है कि कौन सी संज्ञा है। तो ये एक स्पेसिफिक पुस्तक का नाम है जो तुलसीदास जी ने लिखा है। ठीक है, तो ये है व्यक्तिवाचक संज्ञा। भारत संयुक्त राष्ट्र संघ, दोस्तों इसका उत्तर यहाँ पर आपको प्रश्न में ही दिख रहा होगा, है ना। यहाँ पे इसका उत्तर यहाँ पर आपको प्रश्न में ही दिख रहा है। प्रश्न में ही कह रहा है राष्ट्र संघ, तो जब संघ का नाम लेता है तो संघ से हमें मतलब समझ में आ जाता है कि ग्रुप की बात कर रहा है। ठीक है, यानी समूह की बात कर रहा है। इसका उत्तर जाएगा डी के साथ। उन्नीस नंबर देखिए, कौन सा है जो भाववाचक संज्ञा है, प्रेम, शत्रुता, मिठास या उपयुक्त सभी। तो दोस्तों प्रेम है, ठीक है, तो प्रेम भाववाचक संज्ञा है, शत्रुता भी भाववाचक है और मिठास, मिठाई नहीं मिठास की बात कर रहा है, मिठास भी एक भाववाचक है, यानी ये सभी ऑप्शंस हमारे क्या हैं, भाववाचक के अंतर्गत आएंगे। अगला क्वेश्चन है बीस नंबर, इनमें से समूहवाचक संज्ञा बताना है, गिरोह है, मंडल है, उपयुक्त दोनों। तो गिरोह में भी कई लोग होते हैं, मंडल में भी कई लोग होते हैं, यानी ये ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे इक्कीस नंबर क्या कह रहा है, कोयल। कोयल क्या है, व्यक्तिवाचक, समूहवाचक, जातिवाचक या भाववाचक। देखो कोयल क्या है, एक चिड़िया का नाम है। ठीक है, तो ये चिड़िया अगर पक्षी होता, पक्षी में चिड़िया, चिड़िया में कोयल, तो कोयल हमारी किस में आ जाएगी, हम लोग व्यक्तिवाचक में रखेंगे इसमें। आगे देखिए रामायण, इनमें से व्यक्तिवाचक संज्ञा कौन सी नहीं है, लिखा है रामायण, पटना, औरत, गंगा। तो देखो गंगा एक नदी का नाम है, यानी कंफर्म है कि ये किसी एक की ना, इसी किसी एक की बात कर रहा है। रामायण किसी एक पुस्तक की, पटना किसी एक शहर की, औरत क्या है, औरत कोई भी हो सकती है, है ना, औरत कोई भी हो सकती है। तेईस नंबर सुंदरता, अब लास्ट में यहाँ पर दिखा आपने ता लगा है, मैंने शुरुआत में ट्रिक बताई थी आप लोगों को, ता दिखेगा किस पे जाएंगे, भाववाचक पे।
घबराहट, देखो घबराहट होती है तो घबराहट में हमें समझ में आता है क्या घबराहट को छू सकते हैं, देख सकते हैं? नहीं, घबराहट महसूस की जा सकती है। जो चीज़ें महसूस की जाएंगी वो किस में आएंगी दोस्तों? वे आएंगी भाववाचक में, यानी इसमें ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। 25 नंबर देखिएगा, भूकंप में कौन सी संज्ञा है? भूकंप जातिवाचक, समूहवाचक, भाववाचक, क्या इनमें से कोई नहीं? जल्दी जल्दी करना है, एकदम सुपर फास्ट स्पीड से देखते चलना है। तो भूकंप में क्या मिल गया हमें? भूकंप में हमें मिल गया जातिवाचक संज्ञा। पूछिए क्यों? क्योंकि भूकंप भी आपको पता है कई तरीके के भूकंप आते हैं। कभी आता है, आपको पता है भूकंप तीन प्रकार के होते हैं, आपने सुना होगा एल वेव वाले भूकंप भी आते हैं जो बड़े खतरनाक टाइप के होते हैं ना। आगे देखिए एस वेव, एल वेव। आगे देखिए 26 नंबर, इसमें क्या कह रहा है? इसमें कह रहा है कि कौन सा व्यक्तिवाचक है, शिक्षक, विद्यार्थी, मंत्री या महेंद्र। व्यक्तिवाचक, तो यहाँ पर देखो साफ साफ दिख रहा है नाम महेंद्र बाहुबली का है ना, तो महेंद्र से आप लोग याद रखेंगे किसी एक का नाम हो गया, आंसर मिल गया हमें ऑप्शन नंबर डी के साथ। 27 देखिए जल्दी से, इनमें से कौन सा है जो द्रव्यवाचक संज्ञा नहीं है? लोहा, घड़ी, तेल या दूध। इनमें से कौन सा है जो द्रव्यवाचक संज्ञा नहीं है? नहीं है। तो यहाँ पर कौन सा दिख रहा है जल्दी से देखिए, लोहा है, घड़ी है, तेल है, दूध है। तो यहाँ पे घड़ी, ठीक है, तो घड़ी हमारा क्या है? घड़ी एक जातिवाचक के अंतर्गत रखेंगे, ना कि द्रव्यवाचक में। आगे देखिए द्रव्य में जिसमें मटेरियल्स आएंगे, ठीक है। अब कुछ लोग कहेंगे सर लोहा द्रव्य कैसे है, द्रव्य का मतलब तो क्या होता है, लिक्विड होता है। तो नहीं, जो ये समझते हैं कि द्रव्य का मतलब लिक्विड होता है वो गलत जानते हैं। द्रव्य का होता है मटेरियल और द्रव का मतलब होता है लिक्विड। इसमें देखो माता शब्द से बने भाववाचक, तो माता से क्या बनेगा? माता से बनेगा मातृत्व, ठीक है, पितृत्व, मातृत्व, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 29 क्या कहता है, जल्दी से देखो, पंडित शब्द में भाववाचक संज्ञा कौन सा बनेगा? पंडित की भाववाचक संज्ञा क्या बनेगी? तो पंडित का क्या होता है? पांडित्य। क्या कहते हैं हम लोग? पांडित्य है, है ना, पंडित का अपना पांडित्य है। अगला द्रव्यवाचक संज्ञा वर्षा, घर, पानी, किताब, तो क्या है? पानी। पानी रे पानी तेरा रंग कैसा, जिस रंग में ढालो उस रंग जैसा। 31 नंबर भाववाचक संज्ञा बताना है आपको इसमें, लड़कापन, लड़काई, लड़कपन, लड़काईपन। तो भाववाचक क्या दिख रहा है इनमें से? शुद्ध लड़कपन होता है, लड़कापन नहीं होता है, क्या होता है? लड़कपन। इनमें से कौन सा शब्द संज्ञा है? क्रुद्ध, क्रोध, क्रोधी, क्रोधित। जल्दी से, तो क्या होगा? क्रोध, ठीक है, क्रोध क्या है? संज्ञा है। राष्ट्र की भाववाचक संज्ञा राष्ट्रीय, राष्ट्रीय, सौराष्ट्र, राष्ट्रीयता। भाववाचक संज्ञा के लिए ट्रिक क्या बताई थी? लास्ट में ता होना चाहिए, तो राष्ट्रीय का राष्ट्रीयता हो जाता है, ठीक है, राष्ट्रीयता क्या है? एक भाववाचक संज्ञा। आगे चले, कोई दिक्कत तो नहीं है अभी तक? चलो 34 नंबर देखेंगे। अगर कोई दिक्कत होगी तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताएंगे, और हाँ लास्ट में सभी लोग ये कमेंट करके हमें ज़रूर बताएंगे कि कितने क्वेश्चंस आपने सही किए हैं। कैसे काउंट कर रहे हैं? अगर आपने जो जो गलतियां की हैं उसको काउंट करते जाइए, क्योंकि मुझे पता है कि आप लोग मैक्सिमम सही करेंगे। जो गलत होगा उसको आप लोग काउंट करते जाइएगा, जितने टोटल क्वेश्चन उससे माइनस करके आप राइट आंसर कमेंट करिएगा ज़रूर। 34 नंबर क्या कहता है?
आपका घर जिस शहर में है उस शहर का नाम, देखिए जैसे कोई किसी भी सिटी में रहता है, पटना, दिल्ली, मुंबई, कहीं भी, तो वो क्या है, एक विशेष स्थान विशेष का नाम है। तो किसी का भी जब नाम होता है स्थान विशेष का, वो भी हमारा व्यक्तिवाचक संज्ञा में आएगा। पैंतीस देखिए, हमारे देश में जयचंद, जयचंद आ गया हमारा, जय क्या है, जातिवाचक अभी पढ़ा, सुंदरता अभी पढ़ लिया, ता था जातिवाचक, जातिवाचक होगा भाववाचक, क्या होगा, भाववाचक। मित्र का क्या बनेगा, मित्र का भाववाचक जल्दी बताओ, मित्र से बनेगा मित्रता। आगे देखते हैं अड़तीस, संज्ञा का प्रकार इनमें से कौन सा नहीं है, व्यक्तिवाचक है, जातिवाचक, ये दोनों है। और देखते हैं आगे कौन सा ऑप्शन है, देशवाचक, तो देशवाचक हमारा नहीं था, यहाँ दिख रहा है ना, ये ऑप्शन नहीं है। उनतालीस देखिए जल्दी से, भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं पशु पक्षी आएंगे क्या, गुण दोष आएंगे क्या, दिशाएं आएंगी क्या, आभूषण आएंगे क्या, क्या आएंगे, गुण दोष आएंगे। बुढ़ापा भाववाचक, हरियाली जल्दी बताओ, हरियाली, हरियाली क्या है, हरियाली एक भाववाचक संज्ञा है। आगे देखिए यहाँ पे बात करेंगे राज्यपाल की, तो राज्यपाल में क्या मिल जाएगा, तो राज्यपाल में राज्यपाल हमारा एक जातिवाचक के अंतर्गत आएगा। क्यों, राम नाईक भी हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है, आनंदीबेन पटेल भी हो सकती है, मतलब कोई भी हो सकता है राज्यपाल, ठीक है, तो हमारा जातिवाचक में आएगा। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर तिरालीस पर। दोस्तों मैं अपने लक्ष्य पे हम लोग बस पहुंचने ही वाले हैं, तो एकदम धैर्य बना के रखें। फिसलन, फिसलन क्या है, विशेषण है, क्रियापद है, संज्ञा है या क्रिया विशेषण है। फिसलन, देखो फिसलन से क्या बनेगा, फिसलना, तो ये हमारी संज्ञा के अंतर्गत आएगी। निम्नलिखित में से बताना है कि कौन सा है जो सभी व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आएंगे। राम, रामचरितमानस, गंगा, पहले ही आंसर मिल गया हमें। ये तीनों किस में आते हैं, व्यक्तिवाचक में। अगला देखिएगा पैंतालीस, अच्छा इनमें से किसमें है जो अच्छा संज्ञा के रूप में प्रयोग हुआ है। जल्दी से देखिए इनमें से किसमें है जिसमें अच्छा संज्ञा के रूप में प्रयोग हुआ है। वह अच्छा लड़का है, वह अच्छा, वह लड़का अच्छा है, अच्छों का अच्छा है, तो अच्छों यहाँ पर जो अच्छों है ये लोगों के लिए है। छियालीस देखिए, व्यक्तियों के लिए अच्छा का प्रयोग हुआ था उसमें, ऑप्शन नंबर सी में। रहीम किस तरह की संज्ञा है, जल्दी से देखिए बताइए, व्यक्तिवाचक, भाववाचक, जातिवाचक, समूहवाचक। तो रहीम, ठीक है, रहीमन पानी राखिए, रहीम एक नाम है, ये व्यक्तिवाचक में जाएगा। सैंतालीस, अड़तालीस, अड़तालीस तक ही करते हैं, ठीक है। अड़तालीस देखिए, सैंतालीस में क्या है, संज्ञा का भेद नहीं है, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, निजवाचक या भाववाचक। तो यहाँ पे निजवाचक क्या होता है, सर्वनाम होता है, ना कि संज्ञा। जयपुर को गुलाबी शहर कहते हैं, तो जयपुर क्या है, एक सिटी का नाम है, और जहां भी सिटी का नाम दिखेगा वहां पे कौन सी संज्ञा हो जाएगी, जल्दी से बोलो, वहां पर हो जाएगी व्यक्तिवाचक संज्ञा। कर लेते हैं, चलो आ जाओ कर लेते हैं, नहीं तो मुंह बन जाएगा तुम लोगों का। अभी पचास बोला था ऐसे कैसे, चलो दो क्वेश्चन ज़्यादा करा देंगे। उनचास देखो जल्दी से, इनमें से कौन सा संज्ञा शब्द कौन सा है, बच्चे खेल रहे हैं, तो बच्चे खेल रहे हैं इनमें संज्ञा कौन सा है, तो इसमें है बच्चे, ठीक है, जातिवाचक संज्ञा। यहाँ पर स्वतंत्रता सबको प्यारी है, स्वतंत्रता क्या है, स्वतंत्रता महसूस की जा सकती है, तो ये क्या है, भाववाचक संज्ञा। आगे देखिए इक्यावन बावन जल्दी से, चांदनी चौक में कौन सी संज्ञा है? ये हमारा संज्ञा का पार्ट वन है। संज्ञा का पार्ट टू भी हम बना सकते हैं, यानी बावन के आगे के क्वेश्चंस। तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा 52 के आगे भी आप लोगों को संज्ञा में पढ़ना है या अगला टॉपिक पढ़ना है, ठीक है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। बाकी बताइए चांदनी चौक में क्या है? चांदनी चौक एक जगह का नाम है, यानी हमारा क्या है, व्यक्तिवाचक। और इनमें से कौन सा शब्द है एक वचन बहुवचन दोनों में प्रयोग हो जाएगा। तो हमने क्या बताया है, जो दोनों में प्रयोग हो, जल्दी से देखिए, एक वचन हो तथा बहुवचन, बेटा, मुनि, बालिका, लड़का। ये जल्दी से आप लोग कमेंट करके बताएं। अच्छा, लास्ट क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए कमेंट बॉक्स के लिए छोड़ते जाता हूं, ताकि आप लोग कमेंट में ये भी बता पाएँ कि 52 का राइट आंसर क्या है। आप लोगों को कमेंट में बताना क्या क्या है। पहला कि आप लोग को कितने क्वेश्चन आप लोगों ने सही किए हैं, 52 का राइट आंसर बता दीजिए, ये मैंने होमवर्क के तहत आप लोगों को दे दिया है। और कमेंट करके बताइएगा कि आपको संज्ञा का ही दूसरा पार्ट चाहिए या अगला टॉपिक चाहिए, ठीक है। बाकी इस तरीके की वीडियो जो सुपर फास्ट स्पीड में आई है, अच्छी लगी या नहीं लगी, ये भी कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक ज़रूर करें, दोस्तों को शेयर ज़रूर करें, सभी ग्रुप्स में आप शेयर कर सकते हैं, व्हाट्सएप, इंस्टा, फेसबुक, कहीं भी शेयर ज़रूर करें। आप सब हमें जुड़ भी सकते हैं इन सभी जगहों से। आप लोग को करना क्या है, केवल सर्च कर लेना है M S S S C notes. और हाँ, जिनको भी हमारी किताब चाहिए, हमारी हिंदी की जो मेरे द्वारा लिखी गई पुस्तक है, जिसको भी हिंदी की पुस्तक चाहिए या फिर जिसको कंप्लीट हिंदी का कोर्स लेना है, ठीक है, वे हमारा ऐप इंस्टॉल कर सकता है और पुस्तक के लिए इस व्हाट्सएप नंबर पे संपर्क कर सकता है, तिरासी बयासी इक्यानवे तेईस बासठ, ठीक है। ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, इस व्हाट्सएप नंबर पे आप संपर्क करके पुस्तक के लिए मांग कर सकते हैं, ठीक है। सो मिलते हैं हम लोग अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए सभी बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।